लोग मुझे पूचते हैं कि इम्प्रिके अरबाकी दूसमी थेरपी में फरक क्या है और मैं उनको हमेशे यही बोलता हूँ कि भाई भारत की संश्रिति, भारत की इथियास आपको सबको पता है अब पहले क्या खाते थे, पहले किस तरीके करहन से था किस तरीके से आप देसी तरीके से इलाज करते थे जड़ी बूटियों से इलाज करते थे आज हर कोई और्गैनिक की तरफ भाग रहा है हर कोई अपने सबजियों में पेस्टिसाइड्स नहीं प्रिफर करता जो आटा दाल चीनी है वो और्गैनिक ले रहा है तो जो इन सब चीजों में आपके राशन में organic पर आ गे हो तो दवाईव में organic क्यों नहीं आ रहे हो दवाईव में क्यों आपको chemical चाहिए नाने के साबून में आपको paraben नहीं आपको तुलसी चाहिए कोविट के टाइम पे एक पॉजिटिव बात हुई है लोग समझने लगे हैं इम्यून सिस्टम के एमियाद और आज मुझे बताने में लोगों को बहुत असानी होती है यही मैं जब 20 साल पहले बताता था तो लोग हसते थे आज नहीं पूछता कोई क्योंकि आज वही इम्यून सिस्टम से आप कोविट से लड़ रहे हो आज उसी इम्यून सिस्टम से जितना कोविट से बयानक इंफेक्शन भी हो गया लंग्स में सीटी स्कोर भी बढ़ गया तो भी आप इम्यून सिस्टम से लड़ रहे हो उसी तरीके से वो ही immune system आपके cancer में काम करता है वो ही immune system की दवाईयां दवाईयां बदलती हैं दवाईयां natural है पट है आपके nature से ही जुड़ी हुई है आपकी पेड़ पौदर से ही जुड़ी हुई है आपके mineral kingdom, plant kingdom से ही जुड़ी हुई अगर आपका विश्वास है कीमो थेरपी पर लीजे उसके साथ immune system की immunotherapy ले लीजे एक तरीके से bulletproof jacket पहन गई तो अगर आपको कीमो का इलाज कराना है तो कीमो के साथ साथ normal style इतने ज़्यादा strong हो गए कि आप कीमो भी जहिल सकते हो इतने ज़्यादा सच्शम हो गए कि radiation की side effects भी जहिल सकते हो अब लोग पूछते हैं कि doctor जब cancer हो गया doctors ने बोला है कि surgery कराओ, operation कराओ अब surgery कराने भाग हूँ या फिर immunotherapy पर जाओ आपका तो advanced stages पे काम नहीं करता है, early stages पे काम करता है अब मेरे याँ data ये है, या देखा ये गया है कि एक नहीं second case है जब हमारे पास हर कोई हार कर, तूट कर, सब पैसे लुटा कर, सब तरफ से निराश होकर तब हमारे पास आता है, और तब वो सोचता है doctor ठीक तो हो जाएगा ना मैं हमेशा कहता हूँ भई धहरे रखो, patience रखो और भगवार ने चाहा अगर उपर राल ने उमर दी है और अगर इलाज सही है तो ऐसा होता नहीं कि आप ठीक ना हो इलाज सही है वो मेरा जिम्मा है बताना आपको बस अपना mindset strong रखना है आपको बस एक उम्मीद positive रखनी है आपको अपनी negativity से दूर रखना है अब immunotherapy काम किस तरीके से करती है फर्स करिए कि आपकी कोई जगे पर दुश्मन ने कबजा कर लिया और धीरे धीरे करके वो अपनी ताकत बढ़ाता जा रहा है और आपकी जगे को घिरता जा रहा है सेम उसी तरीके से आपके शरीर में cancer फैलता है जगडता है धीरे धीरे करके अपने areas फैलाता जाता है जिसको हम metastasis भी कहते है अब इसी तरीके से अब इसको मारने के दो तरीके हैं दुश्मन के पहला हम इतनी तेजी पावर से कोई बम गिराएं या कुछ उस पर अटैक करें कि वो धीरे धीरे करके शरील को भी डामेज हो और साथी साथ दुश्मन भी मर जाए ये तरीका हो गया कीमो तरफी का ये तरीका हो गया रेडियो तरफी का जिसमें आपने या तो जला दिया या फिर आपने इतने हार्श इंजिच्शन दिये या इतने हार्श तेजाब की इंजिच्शन दिये जिससे कैंसर सेल तो मरे दूसरा तरीका है कि एक जैसे देश के सैनिक होते हैं जब वो जंक पर लड़ने जाते हैं तो आप उनको बुलट प्रूफ जैकेट पिनाते हो हेलमेट पिनाते हो पूरा अस्तर शास्तर देते हो सारे आम से नेमिनिशन देते हो ताकि दुश्मन से जब वो लड़े तो वो ड तरोदर शमता आपका immune system आपकी immunity इतनी जादा भड़ जाती है कि normal cell इतने मजबूत हो जाते है कि वो cancer cell को खतम करते हैं लोग पूछते हैं आप ने immune system भड़ा दिया कीमो थरपी जहलने का आपने उसको ताकत दे दी पट cancer कैसे खतम हुआ अरे भई जब immune system भड़ रहा है तो immune system इतना जादा strong भी तो हो रहा है कि वो cancer cell को खतम कर रहा है ये समझना जरूरी है सेम तरीके से अगर immune system में अगर हमारी आदतों से या हमारे रहन सहन से हमारे आज के जितना हम nature से दूर जा रहे है उससे जब cancer हो रहा है solution आपके अंदर है आप artificial चीजों की तरफ भाग रहे हो आप synthetic चीजों की तरफ भाग रहे हो जब खाने पीने में आप organic हो रहे हो दवाईयों में भी organic हो और वो इलाज चुनों जो आपको अंदर से ठीक करे natural करे और minimum damage करे या फिर damage ही ना करे और आपके immune system इतना ज़्यादा strong हो जाए कि वो लड़ सके मिमारी को positive रहिए अपने immune system पे अपने अंदर के science पे भरोसा करिए अपने अंदर के scientist पे भरोसा करिए अपना ख्याल रखिए मश्कार